हेलो दोस्तों, ABC coaching यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, जितने भी विद्यार्थी इस बार झारखंड बोर्ड परीक्षा दो हज़ार चौबीस में शामिल होने वाले हैं, तो आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आई है। दोस्तों, आप लोगों को पता ही है कि आप लोगों का फाइनल बोर्ड एग्जाम यानी कि मैट्रिक इंटरमीडिएट वालों को जो बोर्ड एग्जाम्स है वो छह फरवरी से लेकर छब्बीस फरवरी तक होने वाली है। लेकिन दोस्तों, इसी बीच जो है jac board की तरफ से आपके सिलेबस को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आई है, जो कि इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो सभी विद्यार्थी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते जाएंगे और इस वीडियो एक लाइक जरूर कर दीजिए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि आगे भी इसी प्रकार की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे और बोर्ड एग्जाम की तैयारी हमारे चैनल की मदद से लगातार आप लोगों की कराई जा रही है। देखिए दोस्तों, अपडेट इस प्रकार है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर दोस्तों बोर्ड एग्जाम के लिए जो है आपका सिलेबस ही पूरा ना हो तो क्या आप मानते हैं कि बोर्ड एग्जाम की तैयारी आपका पूरा हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। दोस्तों, अगर मान के चले आपके अस्सी परसेंट सिलेबस पूरा हुआ है या नब्बे प्रतिशत भी सिलेबस पूरा हो चुका है, तो फिर भी आप हंड्रेड परसेंट जो है बोर्ड एग्जाम में प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे। ठीक उसी प्रकार दोस्तों जैक ने जो अपडेट जारी किया है, मैं आपको लाइन बाय लाइन समझाऊंगा, ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनिएगा। देखिए दोस्तों, लिखा है कि मैट्रिक इंटरमीडिएट की परीक्षा में अब मात्र जो है डेढ़ महीने का समय बचा हुआ है और अभी तक जो है सिलेबस को पूरा नहीं किया गया है। बच्चों, यहाँ पे हेडिंग में दिया गया है कि पैटर्न बदलने के बाद परीक्षार्थियों को ऑब्जेक्टिव से ज्यादा सब्जेक्टिव पर ध्यान जो है स्कूल की तरफ से जो है दिया जा रहा है। और दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि इस बार जो ये नियम लागू किया गया है कि ऑब्जेक्टिव तीस प्रतिशत है और पचास परसेंट जो आपका सब्जेक्टिव दिया गया है, यानी कि आपके लिखने पर जो है काफी ज्यादा यहाँ पे जोर जो है jac board की तरफ से भी दिया जा रहा है और स्कूल को भी निर्देश दिया गया है कि बच्चों को जो है काफी ज्यादा जो है लिखने में जो है इंप्रूव कराए, लिखने में जो है ज्यादा जोर दिलाए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे अपडेट इस प्रकार है, ध्यान बातों को सुनिएगा। देखिए लिखा है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लगभग जो है डेढ़ महीने नहीं बचे हैं, लेकिन अब तक सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम जो है पूरा नहीं हुआ है। हर विषय में दो से तीन चैप्टर अभी तक जो है बचे हुए हैं। कई स्कूल और कॉलेजों के शिक्षकों का यह दावा है कि पंद्रह जनवरी तक जो है पाठ्यक्रम को जो है पूरा कर लिया जाएगा। यानी कि बहुत सारे ऐसे स्कूल कॉलेज के जो टीचर्स हैं, जो आपके प्रिंसिपल्स हैं, उन सभी का ये दावा है कि पंद्रह जनवरी तक जो है हम सिलेबस को जो है पूरी तरह से कंप्लीट कर देंगे। यानी आपके पास जो सिलेबस है ना दोस्तों, वो सौ फीसदी है। अगर सौ फीसदी सिलेबस पूरा नहीं हो पाता है तो आप जो है बोर्ड एग्जाम में, जी हाँ दोस्तों, बोर्ड एग्जाम में जो है आप लोग अच्छा से प्रतिशत नहीं ला पाएंगे, यानी कि अच्छा अंक आप लोग नहीं ला पाएंगे, क्योंकि आपकी तैयारी जो है अधूरी रह जाएगी। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो आपका टोटल चीज अधूरा रहेगा। अब और आपकी मान के चलिए अभी आप लोगों का मॉडल पेपर भी जारी होना है, मॉडल पेपर को लेकर लेकर भी बहुत बड़ी अपडेट आया हुआ है, जो भी मैं आपको इस नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूं। देखिए दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है कि सिलेबस पूरा होने के बाद जो है छात्र छात्राओं को रिविजन यानी कि फिर से अभ्यास का समय नहीं के बराबर मिल पाएगा। यानी दोस्तों अगर मान के चलिए पंद्रह जनवरी तक, ठीक है ध्यान दीजिएगा, पंद्रह जनवरी तक आपका अगर सिलेबस को ही पूरा कर कराया जाता है तो क्या आपके पास रिवीजन का टाइम मिल पाएगा? रिवीजन का समय पर्याप्त मिलेगा? नहीं मिलेगा, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। देखिए आगे लिखा है कि ऐसे में छात्र छात्राओं पर अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। ये तो जाहिर सी बात है, सिलेबस अगर लेट से पूरा होता है तो आपके ऊपर बोझ पड़ेगा ही, आपके ऊपर जो है काफी ज्यादा जो है मेहनत करने की जो है क्षमता बढ़ानी होगी, क्योंकि अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो फिर आप जो है बोर्ड एग्जाम में अच्छा अंक नहीं ला पाओगे, आपके ऊपर जो है बहुत ज्यादा बोझ हो जाएगा, क्योंकि सिलेबस जो है लेट से पूरा हो रहा है और आपके पास बिल्कुल भी पर्याप्त समय नहीं है। देखिए बच्चों लिखा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से छह फरवरी से लेकर छब्बीस फरवरी तक मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा होनी है। जैक ने इसका शेड्यूल जो है पिछले महीने ही जारी कर दिया गया है और अब तक जो है इसका संशोधन शेड्यूल भी जारी हो चुका है। इसमें परीक्षा पैटर्न में किए गए बदलाव के आधार पर शेड्यूल जारी किया गया है। परीक्षार्थियों के लिए यह भी परेशानी का संबंध बना हुआ है, यानी कि ये जो है विद्यार्थियों के लिए, जितने भी विद्यार्थी हैं, चाहे आप मैट्रिक के स्टूडेंट है या इंटरमीडिएट के, आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स के स्टूडेंट है, आप सभी के लिए जो है समस्याएं बनी हुई है कि अब ऑब्जेक्टिव जो तीस प्रतिशत पूछे जा रहे हैं, तो ये तो आपका जाहिर हो चुका है कि इसमें जो है ऑप्शंस आप लोगों को दिया जाएगा और जो उत्तर पुस्तिका पर इसका आंसर देने हैं वो आपको जो है उत्तर भी वहां पे लिख देने हैं, ठीक है। यानी कि प्रश्न संख्या लिखने के बाद उत्तर भी लिख देंगे। जैसे कि आपका यहाँ पे मान के चलिए इसका उत्तर ये हुआ, उत्तर जैसे कि आपका सी हुआ ऑप्शन, तो यहाँ पे सी लिख देंगे। जैसे कोई भी यहाँ पे है तो ये आपका जैसे गोलीय दर्पण हो गया आंसर लिखे हम, तो यहाँ पे लिख देंगे गोलीय दर्पण। तो इस प्रकार से दोस्तों ना आपका क्या होगा कि ये जो है आंसर आप उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। लेकिन अभी तक जो है ये असमंजसताएं बनी हुई है कि जो सब्जेक्टिव एग्जाम्स होगा उसमें कितने क्वेश्चन जो है कितने अंक के होंगे, ठीक है, यानी पचास अंक का जो सब्जेक्टिव होगा उसमें किस तरीके से जो है अंक डिवाइडेड किया गया है अभी तक ये पता नहीं चल पाया, और ना ही जैक ने जो है इस पर जो है पूरी तरह से प्रावधान दिया है, ना ही कुछ बताया है। और दोस्तों हम लोग अंदाज के अनुरूप जो है जानते हैं कि हम लोगों का इस प्रकार से जो है क्वेश्चन आएगा, ऐसा पैटर्न है, ऐसा पैटर्न है, ये हम लोग अभी समझ रहे हैं, ऐसा हम लोग आप लोगों को बता रहे हैं। लेकिन अभी तक जो है पुष्टि नहीं किया गया है कि पचास अंक का जो सब्जेक्टिव होगा उसमें किस प्रकार से अंक डिवाइड किया गया है, किस प्रकार से क्वेश्चन क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, जैसे कि अधु लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो है कितने रहेंगे, लघु उत्तरीय क्वेश्चन कितने रहेंगे, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है कितने रहेंगे। सिर्फ इतना सा मालूम है कि पचास अंक जो है सब्जेक्टिव है। देखिए बच्चों आगे यहाँ पे लिखा है कि जुलाई अगस्त से लेकर नवंबर तक जो है आधे प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव और आधे सब्जेक्टिव के आधार पर जो है पढ़ाई हुई है। यहां तक कि साप्ताहिक और मंथली असेसमेंट भी इसी आधार पर जो है पूछे गए हैं, प्रश्न रखे गए थे और परीक्षा के शेड्यूल के साथ इसमें बदलाव किया गया। इसमें जो है अब तीस प्रतिशत ऑब्जेक्टिव, पचास प्रतिशत के सब्जेक्टिव प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे जाएंगे। स्कूल और कॉलेज अब तक महीने में ऐसी व्यवस्था आधार पर पाठ्य पठन पाठन जो है करा रही है, वही जे सी ई आर टी द्वारा इसी आधार पर प्रश्न उपलब्ध कराए जाएंगे। यानी कि अब जो आपका मॉडल पेपर आने वाला है वो तीस प्रतिशत के ऑब्जेक्टिव, पचास प्रतिशत के सब्जेक्टिव के आधार पर जो है मॉडल पेपर जारी किया गया है। लेकिन दोस्तों मॉडल पेपर को लेकर अभी तक बुरी खबर है कि अभी तक मॉडल पेपर जारी नहीं किया गया है, कि डेढ़ महीना ही आप लोगों के पास लगभग बचा हुआ है और अभी तक जो है मॉडल पेपर नहीं आया है, जिस प्रकार से बच्चों को काफी परेशानी हो सकती है क्योंकि सिलेबस भी अभी पूरा नहीं हुआ है, अधूरा ही हुआ है। साथ ही बच्चों यहाँ पे बताया जा रहा है कि सरकार की ओर से मैट्रिक और इंटरमीडिएट की जो बोर्ड की परीक्षाएं होनी है उसमें जो है पद्धति में बदलाव होने के बाद स्कूलों के शिक्षकों को जो है यह निर्देश दिया गया है कि बच्चों को लिखने पर जोर दिया जाए। छात्रों को जो है स्कूलों के साथ साथ घर पर ज्यादा से ज्यादा लिखने और समय सीमा निर्धारित कर लिखने को कहा जा रहा है। यानी कि सभी बच्चों को ये कहा गया है कि आप जो है राइटिंग बेस पर जो है ज्यादा फोकस दीजिए, क्योंकि राइटिंग बेस आप लोग को स्ट्रांग रहेगा तो आगे कुछ काम आएगा। देखिए आगे बच्चों यहाँ पे बताया गया है कि जो पहले जो आपका मॉडल पेपर जारी किए गए थे, जो आपका प्रीवियस ईयर में और जो जितने भी प्रीवियस ईयर के सारे मॉडल पेपर है, क्वेश्चन बैंक, उनको आप लोग रिपीट कर लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपकी बोर्ड की परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। जनवरी तक जो है सिलेबस को पूरा करने के लिए जो है दावा रखा गया है और छह फरवरी से आप लोगों का मैट्रिक इंटरमीडिएट की जो है बोर्ड की परीक्षाएं होनी है। समय भी आपके पास बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। आप लोग जो है तीस अंक का जो ऑब्जेक्टिव है, तीस प्रतिशत ऑब्जेक्टिव और पचास प्रतिशत सब्जेक्टिव है। पचास प्रतिशत सब्जेक्टिव में जो है आपका लिखित एग्जाम्स होगा, राइटिंग बेस पर एग्जाम्स होगा, तो राइटिंग पर भी आप लोग फोकस दीजिएगा, क्योंकि jac board की तरफ से निर्देश दिया गया है कि राइटिंग बेस को भी आ, मजबूत करना जो है काफी जो है जरूरी है, क्योंकि पिछले बार आप लोगों का जो एग्जाम हुआ है आधा आधा जो हुआ है, फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव है, फिफ्टी परसेंट सब्जेक्टिव, तो इसमें क्या है कि आपका राइटिंग बेस जो है काफी जो है कमजोर हो चुका है। तो ये अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों आप लोगों का एग्जाम से पहले पहले अगर सिलेबस को पूरा नहीं कर लिया जाता है तो बच्चे इस पर जो है फंस सकते हैं, बच्चों के ऊपर जो है बोझ आ सकती है और बच्चे जो है बोर्ड एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों I I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि बच्चों आप अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी अभी तक कुछ भी नहीं किए हैं या आपकी आधा आधा अधूरा हुई है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और, और मैं आपको ऐसा टिप्स बताने वाला हूं कि जो भी आपके पास समय बचा हुआ है उसमें से बचे हुए समय में ही आप अच्छी तैयारी कर पाएंगे। तो चलिए बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।